India के foreign policy aspects में से एक इंपॉर्टेंट पॉलिसी है एक्ट ईस्ट पॉलिसी, जहां पे एशिया के कई सारे देशों के साथ भारत अपने रिश्ते और सुधारना चाहता है और बेहतर करना चाहता है। इसी दिशा में India ने India में बनाई गई missile corvette ship INS Kirpan Vietnam को गिफ्ट के तौर पे देने का फैसला लिया है। अब इस प्रकार ये शिप दिखता है, आप फोटो इसकी इस इमेज में देख पा रहे हो। ये एक कॉर्वेट शिप है, इसका मतलब मैं आपको बताता हूं, इसका नाम है INS Kirpan, जो अभी फिलहाल India के डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह जी ने Vietnam के defence minister, defence counterpart Phan Van Giang के साथ मिलकर दिल्ली में मुलाकात के दौरान ये गिफ्ट करने का अनाउंसमेंट किया है। अब इससे India चाहता है Vietnam के साथ अपने रिश्ते और बेहतर करना और मैच्योर बनाना और Vietnam को एक अच्छे पार्टनर के तौर पे इंक्लूड करना। Vietnam और India की दोस्ती कई सालों से चलती आ रही है। इनफैक्ट कुछ समय पहले डिफेंस मिनिस्टर खुद Vietnam गए थे, जहां पर उन्होंने कई सारे डिफेंस अग्रीमेंट साइन करे Vietnam की सरकार और Vietnam की डिफेंस फोर्सेस के साथ, मिलिट्री के साथ। उन अग्रीमेंट के तहत India चाहता है कि Vietnam के साथ Defence Collaboration को बढ़ावा मिले। इन दोनों के डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप को 50 साल से भी ज्यादा का समय हो चुका है। आपस में ये अलग-अलग सेक्टर्स में कोऑपरेट कर रहे हैं, पार्टनरशिप कर रहे हैं। सबसे पहले तो ये कॉर्वेट INS Kirpan के बारे में बता दूं मैं आपको, ये इंडियन नेवी के द्वारा India में इंडिजिनसली यूज होने वाली, India में ही बनाई गई एक शिप है जो खुरकी, माफ कीजिएगा, Khukri class missile, Khukri class missile corvette के तहत आपको देखने मिलती है, जो कि इंडियन नेवी में इंक्लूड करी गई थी 1991 12 जनवरी को। काफी साल, 30 साल से भी ज्यादा का समय हो चुका है। 1400 टन की इसकी कैपेसिटी है और इसकी स्पीड देखिए, जैसे आप किलोमीटर और मीटर में स्पीड नापते हैं, यहाँ पर शिप्स की स्पीड नॉट्स में नापी जाती है। तो इसके अंदर डीजल इंजन लगाए गए हैं जो India में ही बनाए गए थे, India में ही असेंबल करे गए थे। इसके अंदर आपको और भी कई सारी फैसिलिटीज जैसे surface to surface missile, chaff launcher, अलग-अलग चीजें देखने मिलेगी। आप बस ये बात याद रखिएगा कि इसका इस्तेमाल अपने कोस्टल एरियाज को, तटीय इलाकों की सुरक्षा को इस्तेमाल करने के लिए यूज किया जा सकता है, ताकि समुद्री लुटेरे, पायरेट्स को दूर भगाया जा सके। Humanitarian assistance and disaster relief operation में अगर पानी में कोई फंसा है, अगर किसी भी तरीके से किसी डिजास्टर से बचाना है लोगों को, उसमें भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। तो ये इसका प्रैक्टिकल एप्लीकेशन है। Both ministers identified means to enhance existing areas of collaboration, कि और कैसे कोलैबोरेशन आपस में बढ़ाया जा सकता है defence sector के अंदर, ठीक है ना। हम अपनी मिसाइल सेल कर सकते हैं, बेच सकते हैं। Vietnam ने ब्रह्मोस मिसाइल के लिए भी इंटरेस्ट दिखाया, खरीदना चाहते हैं। तो इससे दोनों देशों के आपस में जो रिश्ते हैं वो और बेहतर हो सकते हैं इन फ्यूचर। अगर आप रिश्तों की बात करेंगे India और Vietnam फाइनेंशियल असिस्टेंस एक्सचेंज करते रहते हैं। India ने कई बारी Vietnam को लोन दिया है। दोनों India के मिनिस्टर्स की तरफ से 500 मिलियन डॉलर्स की defence line of credit extend की गई थी Vietnam को, ताकि अलग-अलग प्रोजेक्ट्स के तहत Vietnam, पिछले साल की बात है, Vietnam India से डिफेंस इक्विपमेंट खरीद सके। Make in India and make for the world का सपना पूरा हो, ताकि Vietnam की डिफेंस कैपेबिलिटी हम बढ़ावा दें, हम बेटर करें, हमारे जो बनाए गए वेपन्स हैं इनको बेचकर। हमने म्यूचुअल लॉजिस्टिक अग्रीमेंट भी साइन किया है कि तुम अपने शिप, अगर India के आसपास तुम्हारे शिप हैं तो India आ सकते हैं, यहाँ पे रिपेयर मेंटेनेंस का काम कर सकते हैं, यहाँ पे अपने शिप के अंदर जो फ्यूल है वो रिफिल कर सकते हैं। India Vietnam जाता है तो वहां पर फ्यूल रिफिल कर सकता है। तो कई सारे ऐसे अरेंजमेंट हैं जो दोनों देश आपस में एक दूसरे की भलाई के लिए किए हैं। दोनों देशों के बीच में एक Strategic Partnership अग्रीमेंट है। अब Strategic Partnership अग्रीमेंट क्या होता है? Strategic Partnership मतलब दोनों देशों के बीच में एक समझौता है, एक अग्रीमेंट है। 2007 में साइन हुआ था और 2016 के अंदर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी जब Vietnam की विजिट पर गए थे तो दोनों देशों के बायलैटरल रिलेशनशिप को Strategic Partnership एसपी, ये एक लेवल मान लो कि आपस में कितने लेवल में एक दूसरे के साथ हम समझौता करके एक दूसरे के साथ कोऑपरेशन कर रहे हैं। 2007 में हमने Strategic Partnership साइन करी थी एंड 2016 में पीएम मोदी के द्वारा इसको सीएसपी कॉम्प्रिहेंसिव Strategic Partnership का दर्जा मिल गया है, जो कि आपके GS paper 2 International Relations के पॉइंट ऑफ व्यू से एक इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यूपीएससी एग्जाम में आपको अपने आंसर्स में ऐसी बातें कोट करनी पड़ती है, लिखनी होती है। तो पहले होती थी Strategic Partnership, हम कुछ चीजों को लेकर आपस में एक दूसरे के साथ कोऑपरेशन करते थे और कोऑर्डिनेशन करते थे, बट अब कॉम्प्रिहेंसिव Strategic Partnership में हम एडवांस हो चुके हैं, हमने खुद को एलिवेट कर लिया है। India की एक्ट ईस्ट पॉलिसी के तहत Vietnam हमारे लिए बहुत की पार्टनर, बहुत इंपॉर्टेंट पार्टनर है। डिफेंस एक्सचेंज के अंदर, डिफेंस एंगेजमेंट के अंदर भी दोनों देशों का को आपस में एक दूसरे के साथ मिलकर काफी असिस्टेंस मिल सकती है, मिलिट्री टू मिलिट्री एक्सचेंज मिल सकता है, India ट्रेनिंग प्रोवाइड कर सकती है और उनसे भी कुछ ना कुछ सीखने का हमें मौका मिल सकता है। तो 2016 से हमारे कॉम्प्रिहेंसिव Strategic Partnership दोनों देशों के बीच में शुरू हो चुकी है और Vietnam और India इसीलिए आपस में अलग-अलग तरीके से कोऑपरेट कर रहे हैं। India के पैसिफिक ओशन initiative का पार्ट है Vietnam. ASEAN Association of South East Asian Nation का ग्रुप होने की वजह से India के साथ एज इट इज ट्रेड में India इनके साथ ज्यादा से ज्यादा एक्सचेंज को बढ़ावा देना चाहता है, व्यापार करना चाहता है। इसके साथ साथ Vietnam की लोकेशन देखो, Vietnam का पड़ोसी कौन है? नॉर्थ में चाइना। चाइना और Vietnam को लेकर बॉर्डर डिस्प्यूट, बॉर्डर टसल कई सारे चल रहे हैं और चाइना से वास्तव में Vietnam काफी परेशान है। Vietnam अगर इकोनॉमिक कोऑपरेशन की बात करें तो ये अभी एक स्ट्रॉन्ग रीजनल पावर की तरह उभर रहा है, जहां पर India एक एशिया के अंदर, खासतौर पर साउथ एशिया के अंदर एक पहले से स्ट्रॉन्ग रीजनल पावर है। India Vietnam को सपोर्ट कर सकता है उनकी इकोनॉमिक ग्रोथ को बढ़ावा देने के लिए और उनके साथ ज्यादा ट्रेड को बढ़ावा देने के लिए। India ने Vietnam ने जब इंटरेस्ट दिखाया कि Akash surface to air system, defence system खरीदेगा या ध्रुव एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर खरीदेगा, इन्होंने इंटरेस्ट तो ब्रह्मोस मिसाइल खरीदने के लिए भी दिखाया है, जिसके लिए इंडिया इनको फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड कर रहा है, ताकि फाइनेंशियल असिस्टेंस से लोन देकर सस्ते रेट ऑफ इंटरेस्ट पर दोनों देश आपस में कोऑपरेशन को defence sector में और बढ़ावा दे सकें। तो Vietnam का पड़ोसी देश है चाइना, जिसके साथ उसके कई सारे डिस्प्यूट्स हैं, चाहे वो टेरिटरी को लेकर। अब एक कॉन्सेप्ट होता है एक्सक्लूसिव, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन का। 200 नॉटिकल माइल तक का एरिया किसी भी देश की बाउंड्री से उसका एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन होता है। Vietnam का और चाइना का जो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है आपस में ओवरलैपिंग है। कुछ ऐसे आइलैंड्स, कुछ ऐसे एरियाज हैं, Vietnam कहता है हमारे हैं, चाइना कहता है हमारे हैं, जिस वजह से कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है। चाइना ये बाकी देशों के साथ भी ऐसी एक्टिविटी करता है, ऐसी चीज करता है, जिससे बाकी देशों के साथ भी चाइना के कोई खास रिश्ते हैं नहीं। तो Vietnam का इसलिए नेचुरल एलाई इंडिया होगा। Vietnam और चाइना के बॉर्डर इश्यूज हैं, इंडिया और चाइना के बॉर्डर इश्यूज हैं। चाइना को अलग रखकर इंडिया और Vietnam अगर साथ मिल जाते हैं, एक जॉइंट विजन अपना आगे ले जाते हैं, तो अल्टीमेटली ये दोनों देश एक दूसरे की ग्रोथ में बहुत ज़्यादा सार्थक हो सकेंगे, सारथी बन सकेंगे और कारगर हो सकेंगे। इसके आगे बस मैं यही कहना चाहता हूँ दैट, uh, वियतनामीज फोर्सेस और वियतनामी डिफेंस मिनिस्टर और डिफेंस फोर्सेस के members DRDO, defence research development organisation के हेडक्वार्टर तक गए हैं। इंडिया की डिफेंस इंडस्ट्रियल कैपेबिलिटीज को समझा है, क्योंकि मैंने क्या कहा, make in India and make for the world. Bharat में डिफेंस इक्विपमेंट बनाएँगे और पूरी दुनिया में बेच सकते हैं। अभी यूएस ने भी इंडिया को F four one four one four four hundred and fourteen नाम का जनरल इलेक्ट्रिक कंपनी का एयरक्राफ्ट जेट इंजन देने की बात कही है। तो इंडिया एक्चुअली अलग-अलग वेपन्स बना रहा है, ब्रह्मोस हमारे देश में डेवलप होता है। अगर Vietnam भी हमसे वेपन्स बनवाना चाहते हैं अपनी ज़रूरतों के लिए, तो हम डेफिनेटली उसमें एक कारगर साथी के तौर पे प्रूव हो सकते हैं। इंडिया Vietnam के साथ पीपल टू पीपल एक्सचेंज को भी बढ़ावा दे रहा है, बल्कि 2019 का जो साल था उसमें इंडिया ने Vietnam में टूरिज्म, क्योंकि बैंकॉक, थाईलैंड वगैरह जाना बहुत ओवर हाइप हो गया है, लोग ऑल्टरनेट के तौर पे Vietnam जाते हैं, बहुत सीनिक ब्यूटी है, बहुत सुंदर एरिया है, इसलिए घूमने के लिए, और काफ़ी सस्ता भी पड़ता है। तो 2019 was celebrated as Asian Indian year of tourism, association of South East Asian nation और इंडिया के बीच में टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए 2019 को एक सेलिब्रेटरी ईयर के तौर पे मनाया गया था। मतलब आपस में पीपल टू पीपल एक्सचेंज को बढ़ावा दे रहे हैं, वीजा, वीजा सिस्टम सिंप्लीफाई कर रहे हैं ताकि टूरिज्म दोनों देशों के बीच में बढ़े। इनफैक्ट हम तो कहते हैं कि हजारों लोग इंडिया से जो ट्रैवल करते हैं Vietnam में, Vietnam की इकॉनमी को इससे सपोर्ट मिलेगा, इससे कोऑपरेशन बढ़ेगा। और यही बात नहीं है, इंडिया अगर मल्टीपल इंस्टीट्यूशंस देखेंगे आप, इंटरनेशनल फोरम देखेंगे, चाहे वो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल हो, उसमें भी इंडिया और Vietnam नॉन परमानेंट मेंबर्स के तौर पे 2021 में मेंबर रहे हैं, जिसमें इन्होंने आपस में एक दूसरे के म्यूचुअल कोऑपरेशन की भी बात करी है।
ऐसे ही East Asia summit, association of South East Asian Nations, Asia Europe meeting और मीकोंग गंगा कोऑपरेशन जैसे अलग अलग ग्रुप्स में ये दोनों कंट्रीज मेंबर हैं। तो इसी वजह से India और Vietnam का जो रिश्ता है एक नेचुरल रिलेशनशिप है। India की एक्ट ईस्ट एशियन पॉलिसी और Indo-Pacific Region में देशों के साथ अच्छा रिलेशनशिप एस्टैब्लिश करने में एक बहुत बड़ा कदम है। ये है वो कॉर्वेट जो कि India के द्वारा दिया गया है Vietnam को। सेशन खत्म करने से पहले आपके सामने क्वेश्चन रखता हूं। अभी जो मीकोंग गंगा कोऑपरेशन का मैंने नाम लिया था उसमें आपको बताना है इनमें से कौन से countries are not a participant. Bangladesh, Cambodia, China, Myanmar, Thailand, पांच देशों के नाम है, नॉट अ पार्टिसिपेंट बोला है। मैं आप क्लास की पीडीएफ कहां से डाउनलोड कर सकते हो उसके बारे में बता दूं। वसु कटारा studyiq ये टेलीग्राम ग्रुप है, अचीव यूपीएससी के नाम से इस पे आके क्लास की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। वसु डॉट कटारा मेरा इंस्टाग्राम आईडी है, मैसेज कर सकते हो। आपको ये सेशन कैसा लगा उसका फीडबैक भी दे सकते हो और आने वाले सेशन में जुड़े रहने के लिए मेरे टेलीग्राम पर, इंस्टाग्राम पर जुड़े रहकर मुझसे आप बातचीत कर सकते हो और सेशंस का नोटिफिकेशन ले सकते हो। यूपीएससी की प्रिपरेशन करनी है, सीरियस अटेम्प्ट देना है या अपना टाइम इधर उधर बुक्स को पढ़ने में लगाना है। देखिए नेक्स्ट सिक्स टू सेवन मंथ्स आपके जिंदगी के सबसे क्रूशल ड्यूरेशन के तौर पे होगा, क्योंकि इसमें आपको जीएस जनरल स्टडीज के सारे सब्जेक्ट्स क्लियर करने होंगे, फटाफट क्लियर करने होंगे। जीएस के सब्जेक्ट जैसे history, polity, economic science, prelims, mains दोनों की रेलेवेंस समझते हुए आपको पढ़ने चाहिए। और हमारे इंग्लिश बैच जो कि कल 19 जून से शुरू हुआ है, आज से उसकी क्लासेस स्टार्ट हो रही है, कल ओरिएंटेशन था, ज्योग्राफी से स्टार्ट होगा तो इसका आप फायदा ले सकते हैं। इंग्लिश बैच भी ज्योग्राफी से शुरू हो रहा है और हिंदी बैच पॉलिटी से शुरू हो रहा है, राज्य व्यवस्था से शुरू हो रहा है। इनमें एडमिशन ओपन है, आज एडमिशन ले सकते हो। 30 जून आखिरी तारीख है, बट लिमिटेड सीट्स हैं जो उससे पहले भी फिल हो सकती हैं, तो आज ही एडमिशन लीजिएगा। Twenty nine thousand triple nine course की फीस है और एडमिशन लेने के लिए और मेरी पर्सनलाइज गाइडेंस के लिए, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कैसे पढ़ना है, क्या पढ़ना है, क्या वर्क शेड्यूल होना चाहिए, दिन के कितने घंटे पढ़ने हैं, आप Vasu live admission discount code use करेंगे तो मेरी मेंटरशिप मिलेगी। लाइव क्लासेस, जॉब करते हो तो रिकॉर्डिंग्स भी मिलेंगी आपको लाइव क्लासेस के ही, कॉलेज जाते हो तो रिकॉर्डिंग्स देख लीजिएगा। बुक्स आपके घर पे हम डिलीवर कराएंगे, prelims test series, mains test series, mentorship, ये सब दिया जाएगा प्रीलिम्स टू इंटरव्यू बैच 2024 के दो साल के बैच में, जिसमें एक साल क्लासेस होंगी और एक साल की रिकॉर्डिंग आपके पास सेव रहेंगी, जिनको अनलिमिटेड टाइम्स देख सकते हो। इसके साथ साथ आपको Vasu live admission discount code खुद अप्लाई करना होगा वेबसाइट पर जाकर, या आप हमारे काउंसलर्स को भी दे सकते हैं। 2025 की प्रिपरेशन कर रहे हो उसमें भी सेम प्रोसेस है। फीस इज thirty five thousand triple nine. दो से ढाई घंटे की क्लास डेली होगी, कई कई दिन तीन घंटे की भी क्लास होगी, जिनसे आपको प्रिपरेशन कराया जाएगा। शाम छः बजे ये बैचेस चल रहे हैं और सिर्फ एनसीईआरटी की प्रिपरेशन करना चाहते हो तो एनसीईआरटी हंड्रेड डेज बैच है, जो आप Vasu live admission discount code use करके बहुत अफोर्डेबल फीस में लाइव रिकॉर्डिंग्स, लाइव रिकॉर्डिंग दोनों मिलेंगी, हिंदी इंग्लिश में नोट्स दोनों मिलेंगे, तो इनका फायदा ले सकते हो। इस सेशन को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। सेशन को लाइक जरूर करिएगा। जय हिंद, जय भारत। आप।